हेलो इत्चोप कैसे हो आप लोग वेलकम टो एल्टिमेंशन और आज करने वाले अपने इंपोर्टेंट कोश्वन नेमाटिक्स के सेनीक नवदय और आरेमेस के लिए यह सारे questions बच्चे हमको बेशते हैं जिसमें से हम important question जो हमको लगते हैं वो हम आपका video solution बना करके यहाँ पर provide करते हैं तो इसके solution चलने से पहले मैं आपको एक announcement कर दूँ 4G batch launch हो चुका है 4G batch में हमने बच्चों की हर एक छोटी से छोटी problem को ध्यान पर रखा है तो अगर आप सेनी की स्कूल या नावदे स्कूल या फिर RMSS स्कूल की तयारी कर रहे हैं तो आपके लिए यह course बहुत जादा important है एक बार आप इस course की सारी detail वाला वीडियो जरूर देखिएगा जिसकी link आपको description में दी हुई है मैं और स्रेसर आप लोगों को guide करते हैं इस पूरे 4G पैचे हैं पूरे साल भर ताकि आप अपने सैनी की स्कूल की exam में AISSE में और CET में अपना best दे सकें चलो तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक और बात बता दूँ कि अगर आप हमको अपने doubts भेजना चाहते हैं चाहे वो GK के हो GS के हो IQ के हो maths के हो किसी भी सब्जेट के doubts हो तो आप telegram group जोईन कर सकते हैं जिसका link आपको description में दिया हुआ है अब यह question किसी एक बच्चे ने भीजा था I don't know कि वो exact था 4 into something कुछ और था 42 था उसने ऐसा question भीजा था तो मैं आपको इसका solution बता रहा हूँ अगर perimeter एक square field का चलो आपको क्या मोला है कि square field है तो एक square field का total perimeter जो perimeter है वो कितना है 4x plus 8 find the length of the diagonal diagonal क्या होता है कोई भी दो opposite vertex को जो line join करती है इसको बोलते है diagonal ठीक है यह तो आपको सबको पता होगा diagonal क्या होता है और perimeter मतलब चारो side का summation अब अगर इसका side एक side है A तो दूसरा भी A, तिसरा भी A और चौता भी A तो total perimeter मतलब पूरे चारो side का मिला करके कितना दी होगा है यह upon इसको भी divide करेगा यह इसको भी divide करेगा तो 4 और 4 एक दूसरे को मार डाले पहरें भी से और 8 by 4 is 2 तो यह आपका क्या आगया है? x plus 2 मतलब यह जो एक side है वो कितनी है? x plus 2 clear? total perimeter कितना था? 4x plus 8 तो एक side अपने निकाल लिया जो कितना है? x plus 2 अब diagonal निकालना है याद करो मैंने आप कोई batch में बताया था अगर कोई square है और अगर नहीं बता है तो यह बात ध्यान रखना अगर कभी भी कोई square है जिसका side है a square है जिसका side है a तो जो diagonal होता है वो होता है under root 2 a याद रहेगा अगर कोई square है जिसका side है a is the answer clear तो बहुत असान question था 4x plus 8 आपका perimeter था divide by 4 किये तो side आ गया और अगर एक side आ गया तो diagonal होता under root 2 times the side तो under root 2 से multiply कर दिये मतलब यह आपका मैं बोलूँगा theoretical question था conceptual question था concept पता होने चाहिए जो अपन ने area and perimeter में पढ़ा था आद आ रहे क्या चरो very good तो मैं आपको वही कहूंगा कि 4G batch launch हो चुका है उसको जरूर check out करना और उसमें जतना जल्द से जल्द हो सके enroll करनो क्योंकि हम live classes उसकी चालू करने वाले हैं ठीकि आपका doubt clearing session उसमें चालू करने वाले हैं pre audit test monthly test यह सब आपके पूरे के पूरे वहाँ पर आने वाले हैं हम साल भर आपका पीछानी छोड़ने वाले वहाँ पर और आपको guide करेंगे पूरे साल भर तो अगर आपने 4G batch में अभी तक register नहीं किया है तो जल्दी से जाके कर सकते हो एप डाउनलोड कर सकते हो जिसकी link भी आपको description में मिल जाएगी चलो तो फिर मिनूँगा आपसे अगले class में तब तक के लिए हसते रहो मुस्क्राते रहो देखते रहो सारव सरकी class जय हिंद बाई बाई टेक केर